Hello friends, welcome to math easy. Friends, आप सभी जानते हैं किसी भी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है बराबर एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि ये फार्मूला कैसे आया? तो चलिए, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक हम समकोण त्रिभुज लेंगे। तो देखिए, हमने एक समकोण त्रिभुज लिया हुआ है। समकोण त्रिभुज वह होता है जिसमें एक कोण समकोण होता है। समकोण मतलब 90 डिग्री का। तो हमने देखिए त्रिभुज लिया हुआ ए बी सी और इसका कोण जो है बी 90 डिग्री का है, ठीक है। तो हमें ये फार्मूला निकालने के लिए क्या करना होता है कि हम ये ए बिंदु से एक इसके बी सी के समानांतर रेखा खींचेंगे, ठीक है। यहां से हम ऐसे समानांतर रेखा खींचेंगे आगे तक, ठीक है। हमने खींच लिया, फिर डॉट डॉट के माध्यम से हमने खींचा है। अब यहां से बी और सी जो है, सी बिंदु से एक हम ऊर्ध्वाधर रेखा यानी कि ए बी के समानांतर एक रेखा खींचेंगे, ठीक है। अब इसको डी बिंदु दे देंगे। अब देखिए इस तरीके से हम अगर इसको मिला लेते हैं तो ए डी हो गया ये और ये हो गया सी डी हो गया। अब देखिए इसके समानांतर है, ए बी के समानांतर सी डी है, तो ए बी के बराबर ही ये सी डी भुजा हो गई, ठीक है। और ये बी सी के समानांतर ये ए डी है, तो ये बी सी बराबर आप यहाँ पे लिख सकते हैं ऐसे ए डी बराबर बी सी और ए बी बराबर सी डी, ठीक है। अब देखिए आप सभी जानते हैं, ये देखिए बी सी भुजा है ए डी के बराबर, ये देखिए लंबाई में ज्यादा है इससे ए बी से, तो हम क्या कह सकते हैं कि ये एक आयत बन गया है, ठीक है। अब आयत का क्षेत्रफल तो सबको पता है कि लंबाई गुणे चौड़ाई होती है, तो आयत का क्षेत्रफल हम यहाँ पे लिखेंगे, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है। तो लंबाई गुणे चौड़ाई जब करेंगे तो इसकी लंबाई क्या है, ए डी है, और ऊंचाई चौड़ाई क्या है इसकी है, ए बी, ठीक है। अब देखिए जब त्रिभुज बन रहा है तो ए और सी को हम मिला रहे हैं, ठीक है, तो ए बी सी मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए चित्र में आपको साफ साफ दिख रहा है कि ये ए बी सी और ए डी सी दोनों area में बराबर हैं, यानी कि बराबर हैं। और ये जो ए और सी लाइन है ये इस आयत को दो भागों में बांट रही है। तो अगर हम क्या करेंगे कि जो हमने आयत का क्षेत्रफल निकाला, अगर हम इसको दो से भाग कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा कि त्रिभुज का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो आइए अब हम यहां से त्रिभुज का क्षेत्रफल जब निकालेंगे, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल जब निकालेंगे हम, ठीक है, तो क्या करेंगे, एक बटे दो कर देंगे गुणे जो आयत का क्षेत्रफल है, ठीक है, तो आयत का क्षेत्रफल, तो आयत का क्षेत्रफल हमने क्या निकाला था, तो एक बटे दो गुणे ए डी गुणे ए बी। अब देखिए, अब त्रिभुज में क्या था, एक बटे दो गुणे ए डी हमने क्या लिया था, ए डी, ए डी देखिए ये क्या हो गया, आधार हो गया, तो यहां पे लिख दीजिए आधार और गुणे ए बी क्या है, ए बी देखिए ऐसे ऊपर है, ऊंचाई में है, तो ये ऊंचाई हो गया, ठीक है, तो ये हो गया ऊंचाई, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए हमने वही प्राप्त कर लिया। क्या प्राप्त कर लिया कि किसी भी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। तो दोस्तों आज आप, आपने सीख लिया कि किसी भी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई कैसे आता है। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको समझ में आई, पसंद आई, तो आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।